हाय फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में हम जानते हैं फ्रेंड्स किसी भी चीज़ को इंग्लिश में काटने के लिए किन शब्दों का यूज किया जाता है, ठीक है, किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं बाइट। एक बाइट का मतलब भी काटना होता है, बट बाइट का मतलब होता है जैसे किसी चीज़ को दांतों से काटना, ठीक है, दांतों से काटना, तो उसके लिए हम बाइट का यूज करते हैं। जैसे नाखून काटना, मैं नाखून काट रहा हूँ तो I am biting the nail, कुछ लोग होते हैं ना इस तरीके का ऐसा नाखून काटते हैं। और नेक्स्ट है हमारा फ्रेंड्स कट। कट का मतलब भी काटना होता है, वो तो आपको भी पता होगा, लेकिन कैसे काटना, ये किसी चीज़ को धारदार चीज़ से काटना, ठीक है, धारदार चीज़ से काटना। जैसे कि हम बात कर सकते हैं कैंची से काटना, चाकू से काटना, तलवार से काटना, तो इसके लिए हम कट का यूज़ करते हैं। जैसे हम कटिंग द वेजिटेबल, हम सब्जी काट रहे हैं, बोले तो मैं सब्जी काट रहा हूँ, राइट। और नेक्स्ट है फ्रेंड reap. reap का मतलब जानते हैं आप, reap का मतलब भी काटना होता है, बट किसी चीज़ जैसे फसल काटने के लिए स्पेशली ये यूज होता है फसल काटने के लिए reap. तो दोस्तों कमाल की जानकारी थी ना, ऐसी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।